तो दोस्तों OLD IS GOLD में आपका स्वागत। और एक हास्य कविता शैल चतुर्वेदी, देखिए मनोरंजन की कुछ बात हो जाए कि हमारी घरवाली से हो गया हमारा झगड़ा, स्वभाव से मैं नर्म हूँ, इसका अर्थ ये नहीं कि बेशर्म हूँ। पत्ते की तरह कांप जाता हूँ, बोलते बोलते हाँफ जाता हूँ, इसीलिए कम बोलता हूँ, मजबूर हो जाऊँ तभी बोलता हूँ। हमने कहा पत्नी हो तो पत्नी की तरह रहो, पत्नी हो तो पत्नी की तरह रहो, कोई एहसान नहीं करती। जो बनाकर खिलाती हो क्या ऐसे ही घर चलाती हो? शादी को हो गए दस साल, अक्ल नहीं आई, सफेद हो गए बाल। पड़ोस में देखो अभी बच्ची है मगर तुमसे अच्छी है, घर कांच सा चमकता है और अपना देख लो, देखकर खून छलकता है। कब से कह रहा हूँ तकिया छोटा है बढ़ा दो, दूसरा गिलाफ चढ़ा दो, चढ़ाना तो दूर रहा, निकाल निकाल कर रुई आधा कर दिया और रुई की जगह कपड़ा भर दिया। और सुने आप, कितनी बार कहा है चीजें संभाल कर रखो, उस दिन नहीं मिला तो नहीं मिला, कितना खोजा और रुमाल की जगह पेंट से निकल आया मोजा। वो तो किसी ने शक नहीं किया क्योंकि हमने खट से नाक पर रख लिया। काम करते करते टेबल पर पटक दिया। साहब आपका मोजा, हमने कह दिया हमारा नहीं किसी और का होगा। अक्ल काम कर गई मगर जोड़ी तो बिगड़ गई, कुछ तो इज्जत रखो। पचास बार कहा मेरी अटैची में अपने कपड़े मत रखो। उस दिन कवि सम्मेलन का मिला तार, जल्दी जरूरी में और चल दिया अटैची उठाकर। खोली कानपुर जाकर देखा तो सिर चकरा गया, पजामे की जगह पेटी कोट आ गया। तब क्या खाक कविता पढ़ते या तुम्हारी पेटी कोट पहनकर मंच पर मटकते। एक माह से लगातार कद्दू बना रही हो, वो भी रस्सेदार। खूब जानती हो मुझे नहीं बाता, खाना खाया नहीं जाता, बोलो तो कहती हो बाजार में दूसरा साग ही नहीं आता। कल पड़ोसी का राजू बाहर खड़ा मूली खा रहा था और मेरे मुंह में पानी आ रहा था। कई बार कहा ज्यादा न बोलो, संभल कर मुंह खोलो। देखिए सेल साहब की ये, जब भी बाहर जाता हूँ बड़ी अदा से कहती हो टाटा।
और मुझे लगता है जैसे मार दिया चांटा। मैंने कहा मुन्ना को कब्ज है, एनिमा लगवा दो, तो डॉक्टर बोली डेनिमा लगा दो। वो तो गनीमत है कि डॉक्टर होशियार था, नीम हकीम होता तो बेड़ा ही पार था। वैसे ही घर में जगह नहीं, एक पिल्ला उठा लाई। वैसे ही घर में जगह नहीं, एक पिल्ला उठा लाई, पाव भर दूध बढ़ा दिया, कुत्ते का दिमाग चढ़ा दिया। तारीफ करती हो पूंछ की, तारीफ करती हो पूंछ की, उससे तुलना करती हो हमारी मूंछ की। तंग आकर हमने कटवा दी, मर्दों की रही सही निशानी भी मिटवा दी। वो दिन याद करो, वो दिन याद करो जब काटती थी घूंघट दो बित्ते का, अब फुग्गी BANATI HO फित्ते का। पहले ढाई गज में एक बनता था, अब दो ब्लाउजों के लिए लगता है एक मीटर। आधी पीठ खुली रहती है, आधी पीठ खुली रहती है, मैं देख नहीं सकता और दुनिया तकती है। और सुने आप, मायके जाती हो तो आने का नाम नहीं लेती, लेने पहुंच जाओ तो माँ बाप से किराए के दाम नहीं लेती। कपड़े बाल बच्चों के लिए सिलवा कर ले जाती हो तो भाई भतीजों को दे आती हो, दो साड़ियाँ क्या ले आती हो, सारे मोहल्ले को दिखाती हो। साड़ी होती है पचास की मगर सौ की बताती हो, ULLU BANATI HO, ULLU BANATI HO। हम समझ जाते हैं, हम समझ जाते हैं तो हमें आंख दिखाती हो। हम जो भी जी में आया बक रहे थे और बच्चे खिड़कियों से उलझ रहे थे। हमने सोचा वो भी बर्तन धो रही है, हमने सोचा वो भी बर्तन धो रही है। मुन्ना से पूछा तो बोला सो रही है। हमने पूछा कब से, तो वो बोला आप चिल्ला रहे हैं जब से। देखिए दोस्तों, मैंने आपको शैल चतुर्वेदी की ये रचना सुनाई और मैं उम्मीद करता हूँ कि इसको आप सुनेंगे तो आपको भी हंसी आएगी। इंसान को अपने जीवन के अंदर दिन में एक बार तो अवश्य हंसना चाहिए। मैं बाबा रामदेव कहते हैं, मैं उनका समर्थन करता हूँ इस बात का कि जीवन के अंदर हंसी बहुत आवश्यक है, बहुत आवश्यक है। गमी और परेशानियां से तो दिन भर घिरे ही रहते हैं, लेकिन हंसी के लिए दो पल हमें नहीं मिलते। तो आदमी को कभी एकाकीपन से नहीं रहना चाहिए और उसको दो चार अपने अच्छे दोस्तों के अंदर घंटा, आध घंटा, दस मिनट, पाँच मिनट, पंद्रह मिनट बिताना चाहिए और हंसी के फंवारे छोड़ने चाहिए, चाहे कोई चुटकुलेबाजी हो, कोई कहानी हो, कोई मजाक की बात हो। तो अगर तीन चार दोस्त मिल करके और दो तीन मिनट ही अगर दिन में हंस लेते हैं तो उनको जल्दी सी कोई बीमारी नहीं आएगी। दोस्तों, मेरा वीडियो सब्सक्राइब कीजिएगा और हंसो और हंसाओ और खूब आनंद से रहो। Thanks.